आ सभी भक्तजनों को सप्रेम नमन। भक्तों, आज मैं आपके समक्ष एक बहुत ही महत्वपूर्ण और विवादित विषय पर प्रवचन करने जा रहा हूँ। यह जो विषय है, यह है कि क्या भगवान बुद्ध ईश्वर को मानते थे या नहीं? भगवान बुद्ध आस्तिक थे या नहीं? देखिए, मैंने कई वीडियो बना दिए हैं और उसमें मैंने सिद्ध कर दिया है कि भगवान बुद्ध वेद में विश्वास करते थे, गायत्री में विश्वास करते थे, यज्ञ में विश्वास करते थे, पुनर्जन्म में विश्वास करते थे, आत्मा में विश्वास करते थे, निर्वाण में विश्वास करते थे, समाधि में विश्वास करते थे, योग में विश्वास करते थे, देवलोक में विश्वास करते थे, परलोक में विश्वास करते थे, पुनर्जन्म में विश्वास करते थे, ध्यान में विश्वास करते थे, ब्रह्मचर्य में विश्वास करते थे। तो ये सब जो चीजें हैं ये आखिर क्या इंगित करती हैं? ये तो यही इंगित करती हैं कि वे आध्यात्मिक थे, वे आस्तिक थे। अब ईश्वर की बात सीधी सीधी की है कि क्या वे सीधे ईश्वर में विश्वास करते थे? उन्होंने इंद्र की बात की है, देवताओं की बात की है, यमराज की बात की है, कामदेव की बात की है, नारद मुनि की बात की है। तो सब ये सब जितने हैं, वेदांत की बात की है। तो अब बात सिर्फ ईश्वर की आ गई। तो आखिर ये इसके माध्यम से वे डायरेक्ट संकेत भी देते हैं, ऐसी बात नहीं, आज मैं प्रमाण दूँगा आपको। वे सीधा संकेत भी देते हैं। और हालाँकि अन्य ने जितने ज़्यादा जोर उस पर दिए उतना भगवान बुद्ध ने नहीं जोर दिया, यह भी सच है। यह इसलिए सच है क्योंकि वे फिलॉसफी में ज़्यादा विश्वास नहीं करते थे। जैसे कि आप विज्ञान भैरव तंत्र की बात करेंगे तो जो भगवान भैरव हैं वे सीधे जो है वे यह नहीं कहते यह है वह है, सीधे वो कैसे तुम स्वयं जानोगे, कैसे महसूस करोगे, उसकी बात उन्होंने बताई है। उसी तरह से महर्षि पतंजलि जी ने भी सारे योग के सिद्धांत बताए हैं। उसी तरह से भगवान बुद्ध ने भी सब कुछ साधना के संदर्भ में बताया है। साधना के लिए जो उपयोगी लगा हुआ उन्होंने बताया। और उनका जो इसी पर था और वे चाहते थे कि लोग जो है उसको करके स्वयं महसूस करें कि क्या है और क्या नहीं है। सबसे पहली बात है कि यदि वो भगवान की सत्ता में विश्वास ही नहीं करते तो स्वयं ही उन्हें भगवान से संबोधित कभी नहीं किया जाता। और पूरे बौद्ध ग्रंथों में उन्हें भगवान से ही संबोधित किया गया। तो सबसे पहली बात तो यहीं पर आ जाती है कि वे भगवान के सत्ता में विश्वास करते थे। अन्यथा उनको भगवान से संबोधित करने का कोई मतलब ही नहीं उठता है। यदि वो नास्तिक ही होते तो स्वयं अपने लिए भगवान संदर्भ में क्यों बात करते? उनके जीवन काल में भी उन्हें भगवान ही कहा जाता था, बाद में भी भगवान ही कहा जाता है। तो पहला प्रमाण तो यही हो गया, सबसे बड़ा प्रमाण। अब इसके बाद हम लोग बात करते हैं कि जो उनके विष्णु रूप की बात होती है, विष्णु के अवतार माने जाते हैं वे, भगवान विष्णु के नौवें अवतार के रूप में उनको वर्णन है। तो अब मैं बौद्ध ग्रंथों से ही यहाँ लेकर के आपको बता रहा हूँ। तो लंका अवतार सूत्र जो है, ये बौद्ध ग्रंथ ही है और इसमें बुद्ध ने स्वयं ही स्वीकार किया है कि वो विष्णु के अवतार है। यदि वे ईश्वर की सत्ता में विश्वास नहीं करते तो वैसा क्यों कहते? मैं पढ़ के बता रहा हूं। तत्र केचिन महामते तथागतमिति मा स प्रजानन्ति, केचित् स्वयंभुवमिति विष्णुम ईश्वरम रामम चैके सजानन्ति। अर्थात हे महामते, कोई मुझे तथागत नाम से पहचानते हैं, कोई स्वयंभू के रूप में, कोई ईश्वर के रूप में, स्पष्ट है यहां पर।
कोई विष्णु के रूप में, कोई राम के रूप में <coughs> मुझे जानते हैं। तो इससे और ज़्यादा ही स्पष्ट करने की कहाँ आवश्यकता पड़ती है। हर जगह भगवान से संबोधित किया गया है और यहाँ पर लंका अवतार सूत्र में स्पष्ट कर दिया गया है भगवान विष्णु के अवतार हैं और उन्होंने स्पष्ट कर दिया कोई मुझे ईश्वर के नाम से जानते हैं, कोई विष्णु के नाम से, कोई राम के नाम से। अब आपको मैं सुत्त निपात ग्रंथ के आपको सुंदरिक भारद्वाज सुत्तम नामक अध्याय में ले चलता हूँ, जिसमें कि जिसकी पच्चीसवीं गाथा है, जिसमें कहा जा रहा है, पच्चीसवीं गाथा में हुतच्च मयहम हुतमत्थु सच्चम यम तादिशम वेदगुणम अलत्थम ब्रह्मा ही सखी परिगढ़ातु मे भगवा भुज्यतु मे भगवा पुष्शानसाम। सॉरी पुरलाशाम पुरलाशम। अर्थात आप जैसे वेद के गुणी को पाकर सचमुच मेरा यज्ञ पूर्ण हुआ। आप साक्षात ब्रह्म हैं। हे भगवान, आप मेरा भोजन स्वीकार करें, मेरी पूड़ी और चिवरा खाएँ। तो यहाँ पर भगवान बुद्ध से यह निवेदन किया जा रहा है। यह वीडियो कुछ लंबा हो सकता है या इसे मैं दो भाग में भी कर सकता हूँ, क्योंकि विषय काफ़ी महत्वपूर्ण है इसलिए। अब इसके बाद हम लोग रतन सुत्तम नामक अध्याय में चलते हैं सुत्त निपात ग्रंथ के, जिसकी सोलहवीं गाथा है। यानिध भूतानि समागतानि भूमम्मानि वायानि वा अंतरिक्षे तथागतम देव मनुष्य पूजितम बुद्ध नमस्याम सुवत्थि होतु। अर्थात इस समय इस पृथ्वी या आकाश में जितने भी प्राणी उपस्थित हैं, तथागत उन सभी देव और मनुष्यों से पूजित हैं। हम बुद्ध को नमस्कार करते हैं, सबका कल्याण हो। सभी लोग देवताओं को पूजते हैं, लेकिन देव भी इनको पूज रहे हैं तो देव किसको पूज सकते हैं? देव तो अपने से ऊपर को ही तो पूजेंगे।
कहीं पर यह वर्णन नहीं आता है कि देव ने ऋषियों को पूजा या साधु संतों को पूजा। देव सदैव जो है पर ब्रह्म परमात्मा को ही पूजते हैं। तो यहाँ पर बता रहा है कि सभी जो है तथागत को पूज रहे हैं। तो इसका सीधा इनडायरेक्ट अर्थ स्पष्ट निकलता है कि वे ईश्वर के अवतार थे। वे ईश्वर थे, इसीलिए उनको पूजा जा रहा था। अब इसके बाद सभी असुत्तम नामक अध्याय में आते हैं, जिसमें कि ये दसवां, दसवीं गाथा है। बाहित्वा सब पापानि विमलो साधु समाहितो टित्थतो संसारमत्तिच्च केवलीशो असितो तादि पुवच्यते स ब्रह्म। अर्थात जो सभी पापों को बहाकर विमल हो, साधु समाधिस्थ हो, स्थित आत्मा है, संसार पारंगत है, केवल्य हुआ है, अनासक्त और स्थिर है, वह ब्रह्म है। तो यहाँ पर उस ब्रह्म की परिभाषा यहाँ पर दी गई है। केवल है, अनासक्त है और स्थिर है। तो स्थिरता बहुत महत्वपूर्ण है। बहुत लोग कहते हैं कि भगवान बुद्ध स्थिरता की बात नहीं करते थे, स्थिरता की बात क्यों नहीं करते थे? क्षणभंगुरता की बात करते थे तो क्षणभंगुरता संसार के विषय में कहते थे क्षणभंगुर है, लेकिन जो शाश्वत सत्ता में विश्वास करते तो संसार से विपरीत जो शाश्वत सत्ता है वही तो ईश्वरीय सत्ता है। और उसके बारे में वो कहते थे कि वह स्थिर है, शाश्वत है, तो उसी को तो ईश्वरीय सत्ता कहा जाता है। तो उसको यहाँ पर कह रहे हैं, यही उपनिषदों में आप देखेंगे तो खाली ब्रह्म ब्रह्म की बात है, तो यहाँ भी उन्होंने ब्रह्म की बात की है। अब इसके बाद हम बात करते हैं तो यहाँ ब्रह्मा का कुछ लोग अर्थ ब्राह्मण भी लगाते हैं कि नहीं, उन्होंने ब्राह्मण के बारे में कहा, ब्रह्म जाने थी ब्राह्मण। तो ब्राह्मण तब तक नहीं होगा जब तक ब्रह्म को नहीं जानेगा। अब ब्रह्म को आप जान रहे हैं तो इसका अर्थ ईश्वर को जान रहे हैं, तो ईश्वर की सत्ता सिद्ध हो जाती है। अगर आप इसको ब्राह्मण भी कहते हैं कि ब्राह्मण की बात कर रहे हैं, तो ब्राह्मण कौन है? ब्रह्म जाने थी ब्राह्मण। बिना ब्रह्म को जाने कोई ब्राह्मण कैसे होगा? ब्राह्मण शब्द ब्रह्म से ही तो बना है। ब्रह्म मतलब ईश्वर।
अब आत्मा के विषय में तो बताया ही था मैंने आपको उन वीडियो में। और जो आत्मा में विश्वास करता है तो ज़ाहिर सी बात है कि परमात्मा उसके लिए ऐसे ही सिद्ध हो जाता है। देख लीजिए, यह जो है, मैं आपको अभी इस अध्याय में लिवा चलता हूँ, सभी सुत्तम नामक अध्याय में लिवा चलता हूँ, और सभी सुत्तम के आ, आ, जो सोलहवीं गाथा है उसमें देखिए, कोशाने विज्ञेय केवलानि दिव्यम मानुषकम च ब्रह्मकोशम। कोश मूल बंधना पमुत्तो कुशलो तादि पुवच्यति तत्थता। अर्थात जो स्वर्ग, मानव और ब्रह्मलोक ब्रह्मलोक की बात की की गई है यहाँ, तो ब्रह्म ब्रह्म को मानेंगे तभी तो ब्रह्मलोक होगा। तो जो स्वर्ग, मानव और ब्रह्मलोक के अच्छे बुरे कर्मों को जीतकर सारे कर्म बंधनों से मुक्त हो गया है, वह स्थिर और आत्मा में स्थित कुशल कहा गया है। तो आत्मा की बात मान रहे हैं, आत्मा वाले वीडियो में आप जाकर के देख सकते हैं, हमने उसमें बहुत विस्तार से मैंने आत्मा के विषय में बताया है। यहाँ भी आपको मैं बता रहा हूँ, क्योंकि यहाँ ब्रह्मलोक की भी बात की गई है और आत्मा की भी बात की गई है, स्वर्ग की भी बात की गई थी। अब जो है एक बहुत महत्वपूर्ण गाथा में हम लोग आते हैं, वासेट सुत्तम। वासेट सुत्तम की एक बहुत महत्वपूर्ण गाथा है, बयालीसवीं गाथा। देखिए इसमें क्या कहा जा रहा है। यसालया न विजंती अय्याय अकथम कथि अमोतगधम अनुपपत्तम तमहम ब्रूमि ब्राह्मणम। तो ब्राह्मण किसको कहा गया है? तो यहाँ पर बता रहे हैं कि जिसको तृष्णा नहीं है, जो भली प्रकार जानकर अकथ को कहने वाला है, यानी जो कहा नहीं जा सकता है उसको कहने वाला है, अकथ। तो अनिर्वचनीय कहा गया है उसको, किसको? ब्रह्म को, परमात्मा को, जिसने गाढ़े अमृत को पा लिया है। यह सबसे महत्वपूर्ण शब्द है अमृत। अमृत अर्थात शाश्वत सत्ता, जो मर नहीं सकता। तो अमृत सत्ता की बात भगवान बुद्ध कर रहे हैं। तो अमृत सत्ता अर्थात शाश्वत सत्ता, और अमृत सत्ता किसको है? सिर्फ परमात्मा ही तो अमृत है जो नहीं मरते हैं। बाकी सब में तो मरण जीवन का खेल चलता रहता है। और इसीलिए यहाँ पर अकथ का भी प्रयोग किया गया है, यानी अकथनीय है, अनिर्वचनीय है। अनिर्वचनीय सिर्फ परमात्मा को माना गया, पर ब्रह्म को ही माना गया अनिर्वचनीय। तो कह रहे हैं अकथ है और अमृत है, तो अमृत है और अकथ है, यह है और और इस चीज़ को जो जो पा लिया उसे मैं ब्राह्मण कहता हूँ। तो उसी अमृत को पा लेना है, इसके बाद मृत्यु नहीं होती। और अकथ को अकथ को भी जान लेना है, जो कहा नहीं जा सकता उसको जान लेना है, यानी उसको महसूस कर लेना है। तो यह एक बहुत बड़ा प्रमाण है। अब इसके बाद हम आपको लिवा चलते हैं कोकालिक सुत्तम नामक अध्याय में, सुत्त निपात ग्रंथ के। तो कोकालिक सुत्तम के पंचान ये कोकालिक सुत्तम में ये कहा गया है, आ, मैं वो पढ़ रहा हूँ गाथा। इदम अवोच ब्रह्मा सहमपति इदम वत्वा मम अभिवादित्वा पदक्षिणम कत्वा तथेवंतर्धायिति। अर्थात सहमपति ब्रह्मा ने यह कहा, इसे कहकर भगवान बुद्ध कह रहे हैं कि इसे कहकर मुझे प्रणाम कर, प्रदक्षिणा कर, वहीं अंतर्धान हो गया। देखिए यहाँ पर कैसे प्रयोग किया गया है। तो ब्रह्मा आए और ब्रह्मा ने प्रणाम किया और भगवान बुद्ध की प्रदक्षिणा की और अंतर्धान हो गए। तो ब्रह्मा किसी ऐसे ऐरे गहरे की तो परिक्रमा करेंगे नहीं, छोटे मोटे हल्के फुल्के साधु संत की तो परिक्रमा करेंगे नहीं, और प्रणाम करके और प्रदक्षिणा तो करेंगे नहीं। तो यहाँ पर स्पष्ट बता दिया गया है कि ब्रह्मा आए, उन्होंने प्रणाम किया, प्रदक्षिणा की और अंतर्धान हो गए। ये स्वयं भगवान बुद्ध का रहे। तो ब्रह्मा आते थे, भगवान कृष्ण को प्रणाम करके चले जाते थे, ब्रह्मा आते थे, राम को प्रणाम करके चले जाते थे। तो ये जो हैं, इसीलिए इनको अवतार माना गया है भगवान बुद्ध को। और ब्रह्मा स्वयं आकर के प्रणाम कर रहे हैं, तो ब्रह्मा आकर के प्रणाम राम को किए हैं, कृष्ण को किए हैं और भगवान बुद्ध को कर रहे हैं। तो जाहिर सी बात है कि भगवान बुद्ध स्वयं ही ईश्वर थे, ईश्वर के अवतार थे, तभी तो ब्रह्मा आकर के प्रणाम कर रहे हैं कि अरे गहरे नत्थु खेरे के लिए थोड़ी ब्रह्मा आकर के प्रणाम करके जाएंगे, अब प्रदक्षिणा करेंगे। अब इसके बाद हम लोग आते हैं द्वैतानुपश्यना सुत्तम, सुत्त निपात ग्रंथ के इस अध्याय में आते हैं और इस अध्याय की जो है ये सोलहवीं गाथा, जो कि शाश्वतता को बतलाने के लिए है, शाश्वतता पर ज़ोर है और शाश्वतता मतलब ब्रह्म मतलब ईश्वर, इस क्योंकि ईश्वर ही शाश्वत है और बाकी यह जो संसार है तो यह तो क्षणभंगुर है। तो देखिए, एतम दुखंति यत्वा मोषधम्मम पलोकितम फुस्स फुस्स वयम पस्सम एवं तत्थ विरज्यति। वेदनानम खया भिक्षु निच्छातो परिनिब्बतो जो दुख को नश्वर और क्षणभंगुर देखकर उसके नष्ट होने को देखकर और भली प्रकार जानकर उनसे विरक्त हो जाता है, वह भिक्षु वेदनाओं के क्षय से तृष्णा रहित हो परिनिर्वाण को प्राप्त हो जाता है। तो परिनिर्वाण को यह शाश्वत अवस्था बताए हैं, क्षणभंगुर से भिन्न तो शाश्वत अवस्था ही ईश्वरीय अवस्था होती है। अब अब मैं ऐसे चीज़ की बात करने जा रहा हूँ, जहाँ पर जो शाश्वत अवस्था की बात की थी, ये शाश्वत अवस्था कैसा है? तो ये निराकार है। तो वेद में, उपनिषद में, गीता में इसमें निराकार ब्रह्म की बात की गई है। तो निराकार अवस्था को भगवान बुद्ध ने बताया है। तो इससे भी ईश्वर की स्थिति का हमें बोध हो जाता है। तो देखिए, यह जो है, ये इसी द्वैतानुपश्यना सुत्तम अध्याय के ही ये जो है इकतीस पूर्व भूमिका है, इकतीसवीं गाथा की पूर्व भूमिका है, और उस उस भूमिका में ये क्या कहते हैं, रूपे ही भिक्षवे आरूपा संतत्राति अयमेकानुपश्यना आरूपे ही निरोधो संतत्तरोति अयम द्वितीयानुपश्यना। अर्थात रूप लोक से अरूप लोक, अरूप लोक मतलब जिसका रूप नहीं है, अरूप लोक यानी निराकार, जिसका आकार नहीं है, अरूप लोक जहाँ रूप नहीं है। तो रूप लोक से अरूप लोक शांततर है, यह एक अनुपश्यना है। तो दूसरी अनुपश्यना क्या है? अरूप लोक से निरोध शांततर है, यह दूसरी अनुपश्यना है। कहते हैं उस अरूप यानी उस निराकार से भी जो निरोध की अवस्था, निर्वाण की अवस्था है, वह उससे भी ज़्यादा शांत है।
यानी साकार से तो आप निराकार जाएँगे, फिर निराकार से भी उससे परे हो जाएँगे। तो निराकार से भी परे होने की बात भगवान बुद्ध ने की है। साकार और निराकार से परे की जो अवस्था, वही परम अवस्था मानी गई है। साकार से ऊँची अवस्था निराकार हो गई, निराकार से ऊँची अवस्था साकार निराकार से परे। तो पर ब्रह्म परमेश्वर जो है साकार निराकार से परे की अवस्था है। पुरुषोत्तम की यहाँ पर स्वीकारोक्ति है। भगवान कृष्ण ने भी गीता में पुरुषोत्तम अवस्था की बात की थी। क्षर और अक्षर से ऊपर की अवस्था है, वो पुरुषोत्तम की है। साकार निराकार से ऊपर की अवस्था है। अब यही जो है इकतीसवीं गाथा में देखिए लिखा हुआ है, ये च रूपोपगा सता, ये च आरूपवासिनो निरोधम अपजानंता आगंतरो पुनर्भव। तो इसका अर्थ हुआ, जो रूप लोक में रहते हैं और जो अरूप लोक के निवासी हैं, यानी निराकार में जो प्रवेश जिनका है, वे निरोध, यानी उससे परे की जो बात है, निरोध निर्वाण को नहीं जानते हैं, वे पुनर्जन्म में पड़ते हैं। यानी निराकार तत्व को भी आप जान जाएँगे तो ऐसा नहीं है कि आप पुनर्जन्म से बच गए। साकार और निराकार से जो परे हो जाएगा वही पुनर्जन्म से बचेगा। ये भगवान बुद्ध का अनाचार है। अब यहाँ अब निर्वाण को अनश्वर बताते हैं तो शाश्वत सत्ता, बुद्ध जो है नश्वरता की बात नहीं करते थे, जैसा कि वामपंथी लोग बतलाना चाहते हैं कि वे जो है सिर्फ़ सापेक्षिक बात ही करते थे और नास्तिक थे। कभी भी नास्तिक लोग जो है शाश्वत सत्ता की बात नहीं करते हैं। भगवान बुद्ध ने शाश्वत सत्ता की बात की है, अनश्वर सत्ता की बात की है। तो यह जो है पैंतीसवीं गाथा जो है इसमें देखिए, अमोस धम्मम निब्बानम तदरिया सच्चतो विदु ते वे सच्चाभिशमया निच्छाता परिनिब्बुताति। अर्थात निर्वाण अनश्वर है, आर्यों ने उसे सत्य जान लिया है। सत्य को जानने वाले वे तृष्णा रहित हो परिनिर्वाण को प्राप्त हो जाते हैं। तो यहाँ पर भगवान बुद्ध ने बता दिया है कि निर्वाण अनश्वर है, उसका नाश नहीं होता है निर्वाण का। तो परम अवस्था को इन्होंने बताया है, शाश्वत अवस्था है वह वह अनश्वर है। और आर्यों ने इसे जान लिया, यानी श्रेष्ठ पुरुष जो है उन लोगों ने जान लिया, श्रेष्ठ लोगों ने जान लिया। यहाँ पर आर्य की बात किया है और क्या किया है, आर्यों ने उस सत्य को जान लिया। यहाँ कहा ये सत्य है, ये तो ये अनश्वरता सत्य है, ये परम सत्य है।
अब इसके बाद हम आते हैं कलह विवाद सुत्तम। तो कलह विवाद सुत्तम के एक सौ तैतीसवीं गाथा सॉरी, तेरहवीं गाथा। कलह विवाद सुत्तम के तेरहवीं गाथा में देखिए क्या लिखा हुआ है। न संयन संयी, न विसंयी नोपि असंयी, न विभूति संयी, एवं समेत समेतस्य विभूति रूपम संज्ञानिदाना ही प्रपंच संखा। अर्थात संज्ञा के कारण ही सारे प्रपंच होते हैं, इसलिए जो संज्ञा में नहीं है, जो संज्ञा रहित भी नहीं है और जो असंज्ञी भी नहीं है, तथा न तो जिसने संज्ञा का अतिक्रमण कर लिया है, ऐसा होने पर ही रूप नहीं होता। रूप किस तरह से नहीं होता, निराकारत्व तो कैसे होता है, उसका भगवान ने कहा है संज्ञा अर्थात गुण। संज्ञा अर्थात किसी को संबोधन कर सकते हैं, किसी की एक जो पहचान होती है, तो संज्ञा का गुण पहचान से मतलब है। तो कहते हैं संज्ञा के कारण ही, इन गुणों के कारण ही, इन पहचान के कारण ही सारे प्रपंच उत्पन्न होते हैं। इसलिए जो संज्ञा में नहीं है और जो संज्ञा रहित भी नहीं है और जो असंज्ञायी भी नहीं है, तो ऐसे, और जिन्होंने संज्ञा का अतिक्रमण भी करना, तो जिसने संज्ञा का अतिक्रमण कर लिया, ये सब सब जो है ऐसा करने से रूप नहीं होता है। अब हम धम्मपद ग्रंथ में आते हैं। और धम्मपद जो ग्रंथ है सबसे महत्वपूर्ण ग्रंथ है बौद्ध संप्रदाय का, और इस, इसकी जो, इसकी जो, इसका जो तीसरा अध्याय है चित्तवग्गो नाम से है। तो चित्त की बात करते थे बुद्ध, और चित्त जो है ये आप अगर आप देखेंगे योग सूत्र ग्रंथ पतंजलि का, उसमें चित्त की बात है। उपनिषद देखेंगे तो चित्त की बात है, वेद में देखेंगे तो चित्त की बात है। चित्त का बहुत मतलब है सच्चिदानंद, परमात्मा को कहा गया सच्चिदानंद, सत्य चित्त है और आनंद स्वरूप है। तो आज आपको यहाँ पर भगवान बुद्ध के उसमें मैं अब दिखलाऊंगा, सत्य की बात भी बता चुका हूँ, अब चित्त की बात देख लीजिए, फिर आनंद की भी बात दिखा दूंगा। सच्चिदानंद स्वरूपम शिवहम शिवहम आदि शंकराचार्य ने कहा है। तो चित्त की बात भगवान बुद्ध कहते थे, और चित्त को क्या कहते हैं कि यह निराकार है चित्त। तो चित्त वर्गों में अध्याय में देखिए पांचवी गाथा, दुरंगमम एक चरम अशरीरम गुहाशयम ये चित्तम संयमे संधि मोक्षन्ति मार बंधना अर्थात दूरगामी, दूर जाने वाला, अकेले विचरने वाले, निराकार, गुहाशयी, अशरीरम मतलब निराकार, गुहाशयी यानी गुप्त, गुह्य, जो गोपनीय हो, इस चित्त को, यानी यह चित्त इस तरह का है, निराकार है, गोपनीय है, गुह्य है, अकेले विचरण करने वाला है, दूरगामी है, तथा जो संयम करेंगे, इस, इसमें इस चित्त का जो संयम करेंगे, संयम जैसे धारणा, ध्यान और समाधि को एक साथ संयुक्त रूप से संयम कहा जाता है। इसमें जो संयम करेंगे वे क्या होंगे? वे मार के बंधन से मुक्त हो जाएँगे, वे काम के बंधन से मुक्त हो जाएँगे। तो यहाँ पर आपने देखा निराकार तत्व की बात भगवान बुद्ध ने की है, अशरीरम की, और चित्त की बात की है। चित्त वग्गो नाम का तो अध्याय ही है। अब जो है अत्तवग्गो है, और इस अत्तवग्गो में बहुत महत्वपूर्ण है, इसमें ईश्वर की बात भगवान बुद्ध ने कर दी है। आप देखिए इसमें अत्तवग्गो में कुछ लोग इसका उल्टा पुल्टा करके अर्थ निकालने की कोशिश करते हैं, लेकिन सही अर्थ यही है जो अभी अभी हम बताने जा रहे हैं। देखिए अत्तवग्गो की चौथी गाथा है, इसमें कहा गया अत्ता ही अत्तनो को ही नाथो पुरोसिया, को ही नाथो पुरोसिया। यहाँ नाथों पर आपको ध्यान देना है, क्योंकि नाथ किसको कहा जाता है? परमात्मा को। को ही नाथो परोसिया अत्तनार सुदंतेन नाथम लभति दुर्लभम। अर्थात अब ये अत्तवग्गो है, अत्त जो है आत्मा के लिए प्रयोग होता है। आत्मा स्वामी आप है, आत्मा स्वयं अपना स्वामी है, भला दूसरा कोई उसका स्वामी क्या होगा? अपने ही को अच्छी तरह दमन कर लेने से वह दुर्लभ स्वामी को पाता है। अपने को अच्छी तरह से दमन कर लेने से वह दुर्लभ स्वामी यानी ईश्वर को पाता है। कुछ लोग यहाँ पर कहते हैं कि यहाँ पर नाथम जो है निर्वाण के लिए आया है, लेकिन जब नाथ शब्द का प्रयोग किया गया, स्वामी शब्द का प्रयोग किया गया है, तो वह निर्वाण के लिए नहीं आता। निर्वाण एक अवस्था है, तो यहाँ पर नाथ शब्द का प्रयोग है, यह ईश्वर तत्व के लिए आया है, निर्वाण के लिए नहीं आया है। जबकि बहुत लोग, कुछ लोग जो हैं, जो बहुत, जो सोचते हैं कि भगवान बुद्ध को ईश्वर तत्व से काट दिया जाए, वे लोग उसका निर्वाण अर्थ करते हैं। अरे निर्वाण तो उस अवस्था को पा जाना है, निर्वाण में हम क्या पाएंगे? निर्वाण में हम ईश्वर को पाते हैं, निर्वाण में निर्वाण को थोड़ी पाते हैं, निर्वाण में ईश्वर को पाते हैं। निर्वाण एक अवस्था है जिसमें ईश्वर तत्व का लाभ होता है। इसलिए यहाँ पर जो है भगवान बुद्ध जो है वो ईश्वर की ही बात यहाँ पर करना चाह रहे हैं, इसलिए नाथ शब्द का यहाँ पर प्रयोग हुआ है, स्वामी शब्द का प्रयोग हुआ है। निर्वाण कभी स्वामी नहीं होता है, निर्वाण नाथ कभी नहीं हो सकता, नाथ सदैव ईश्वर होंगे। यह सबसे महत्वपूर्ण गाथा है जो ईश्वर तत्व को संकेत करने के लिए भगवान बुद्ध ने दिया है। अत्ता ही अत्तनो को ही नाथो परोसिया अत्तनार सुदंतेन नाथम लभति दुर्लभम। इसलिए मैं दोबारा पढ़ रहा हूं इसको। नाथम को निर्वाण शब्द से बिल्कुल भी नहीं कहा जा सकता है, स्वामी नहीं कहा जा सकता है उसे, वह एक अवस्था है। उस अवस्था से हम ईश्वर तत्व को पाते हैं, अवस्था से अवस्था को नहीं पाते हैं। अब इसके बाद मैंने चित्त की बात की, सत्य की बात की आपको, और यहाँ नाथ की भी बात बात कर दी है ईश्वर की। अब देखिए, अब और मैंने आपको अमृत की भी बात, अमृत तत्व की भी बात बता दी थी। अब आपको मैं अनंत की बात बताता हूं, क्योंकि ईश्वर के साथ सदैव अनंत लगता है, जान लीजिए। पूरे उपनिषद वेद में देख लें या गीता में देख लें, ईश्वर अनंत हैं और ईश्वर के सिवा कोई अनंत नहीं हो सकता है। अनंत की कोई संभावना ही नहीं उठती अन्य के लिए, बाकी का तो अंत हो ही जाएगा। तो भगवान बुद्ध ने अनंत शब्द का क्यों प्रयोग किया? कोई जो नहीं कहते हैं कि ईश्वर को मानते हैं तो वे बताएं कि और किस चीज के लिए अनंत शब्द का प्रयोग हो सकता है, अनंत और कौन चीज है, उस चीज को भी ला के दिखाएं। अब मैं आपको जो बतलाने जा रहा हूं ये बुद्ध वग्गो नाम का अध्याय है, बुद्ध वग्गो। और इस बुद्ध वग्गो में की जो पहली गाथा है, इसकी पहली गाथा देखिए क्या है। यस्य जीतम नावजीयते नावजीयति जीतमस्य नो याति कोच्चि लोके तम बुद्धम अनंत गोचरम आपदम केन पदेन ने सथ। अर्थात जिसका जीता बेजीता नहीं किया जा सकता, यानी जिसने वो जो जीत लिया है उसको बेजीता कोई नहीं कर सकता। जिसके जीते यानी राग द्वेष आदि के नहीं लौटते फिर लोक में, यानी राग द्वेष को जीतने के बाद फिर इस लोक में नहीं आते हैं, उस अनंत गोचर यानी अनंत को देखने वाले अपद बुद्ध को किस पद से ले जाओगे?
अनंत गोचर, अनंत को देखने वाले। तो अनंत को देखने वाले जो बुद्ध हैं, उसको किस पद से ले जाओगे? तो यहाँ पर स्पष्ट है, ईश्वर की बात कर रहे हैं कि ईश्वर को देखने वाले। तो बिल्कुल ही स्पष्ट संकेत है और अनंत, ईश्वर के सिवा कोई अनंत नहीं हो सकता, बाकी सबके अनंत होते हैं। और यहाँ स्पष्ट कहा गया है कि अनंत को देखने वाले, ईश्वर को देखने वाले को, ईश्वर दर्शन की बात यहाँ पर भगवान बुद्ध ने की है। तो यह बिल्कुल ही वह हो गया। अब मैं आपको अनंत के बाद मैं आपको अब आनंद की ओर ले चलता हूँ, सच्चिदानंद की ओर ले चलता हूँ। और ये भिक्खु वग्गो की चौदहवीं गाथा है। और चौदहवीं गाथा में देखिए, और ये धम्म पद की तीन सौ तिहत्तरवीं गाथा है। सुयागारम पविठस्स संतचितस्य भिक्षुनो अमानुषी रति होती सम्माधम्मम विपस्सतो। अर्थात शून्य घर में प्रविष्ट शांत चित्त भिक्षु को भली प्रकार से धर्म की विपश्यना करते हुए अमानुषी रति अमानुषी रति, जो अमानवीय रति है, यानी दिव्य सुख है तो दिव्य आनंद होती है। तो ऐसा जो करता है उसको क्या होता है? अमानुषी रति मिलती है, आनंद मिलता है, वह अमानुषी सुख मिलता है। तो यहाँ दिव्य आनंद की बात की गई है। इसके बाद फिर देखिए, पंद्रहवीं गाथा इसी की, भिक्खु वग्गो की ही पंद्रहवीं गाथा, जिसमें कि अमृत तत्व की फिर बात की गई है। यतो यतो सम्मसति खंधानम उदयव्ययम लभति पीति पामोज्यम अमतम तम विजानतम। अर्थात जैसे जैसे पाँच स्कंधों यानी रूप, वेदना, संज्ञा, संस्कार और विज्ञान की उत्पत्ति और विनाश पर विचार करता है, वैसे वैसे प्रीति, खुशी, उल्लास और अमृत को जानता है। इसके बाद <clears throat> फिर एक आत्मा संबंधित विषय पर भी देख लेते हैं, जो धम्म पद की तीन सौ अस्सी गाथा है। हालाँकि आत्मा वाले वीडियो में मैंने इसकी चर्चा की थी, लेकिन फिर भी यहाँ भी यह महत्वपूर्ण है, इसलिए कह देता हूँ, क्योंकि आत्मा से ही परमात्मा का बहुत महत्वपूर्ण संबंध बनता है। तो एक इसकी इक्कीसवीं गाथा है जिसमें कहा जा रहा है, अत्ता ही अत्तनो नाथो, अत्ता ही अत्तनो गति, तस्या संयमयत्तानम अस्सम भद्राओ वाणिजो।
इसको संस्कृत में पढ़ देता हूँ। आत्मा ही आत्मनो नाथ, आत्मा ही आत्मनो गति, तस्मात् संयम यात्मानम अश्वम भद्रमिव वणिक। अर्थात आत्मा अपना स्वामी स्वयं है, आत्मा स्वयं अपनी गति है, इसलिए आत्मा में संयम करो, जैसे कि सुंदर घोड़े को बनिया संयमित करता है। यहाँ पर बिल्कुल ही स्पष्ट कर दिया है भगवान बुद्ध ने। तो आत्मा संबंधित इस व्याख्यान से ये बुद्ध का यह स्पष्ट हो जाता है कि वे क्या करना चाह रहे थे और वह कैसे ईश्वरवादी हैं, कैसे ईश्वर की सत्ता में विश्वास करते हैं, ईश्वर की अनंत सत्ता में, निराकार सत्ता में, अमृत सत्ता में, और उसमें जो कि अमानुषी है, रति है, उसमें विश्वास करते थे। तो अब इसके साथ ही आपको एक और मैं वो पढ़ देता हूँ, जिसमें कि वो ब्रह्म को जो है सुख का हेतु स्पष्ट बताया है उन्होंने। तो वे उनका एक जगह कहना है, सुखा समायता लोके अथो ब्रह्मयता सुखा। अर्थात कि ब्रह्म को जो जानते हैं वे सुखी हो जाते हैं। बिल्कुल ही स्पष्ट ही उन्होंने कहा है। और उसी तरह से सुत्त निपात के पाँच सौ इकसठवें में आ, वो देखिए बिल्कुल क्या कहते हैं, जैसे गीता में ब्रह्मभूत होने की बात की गई है, उसी तरह से सुत्त निपात में भी बात की गई है, जिसमें कि भगवान बुद्ध अपने बारे में क्या कह रहे हैं, ब्रह्मभूतो अतीतुलो मारसेनप मध्यरो शब्बामित्ते वसीकत्वा मोदामी अकुतो भयो। अर्थात जो है मैं उसी तरह से शुद्ध हूँ जैसे कि ब्रह्म है, उसी तरह से अतुल्य हूँ, और उसी तरह से मार को, मार की जो सेना है उसको मैंने कुचल दिया है, दबा दिया है, और सभी शत्रुओं को मैंने दबा दिया है, और मैं अब मोद मना रहा हूँ। हर दिशाओं से, हर तरफ से मैं मोद मना रहा हूँ। तो यहाँ जो ब्रह्मभूत शब्द का प्रयोग किया गया है और, और अतुल्य शब्द का प्रयोग किया गया है, यह बहुत ही महत्वपूर्ण है, जो कि फिर वहाँ ईश्वर तत्व की बात को सिद्ध कर रहा है।
और मध्यम निकाय के छब्बीसवीं गाथा जो है, मध्यम मध्यम निकाय की छब्बीसवीं गाथा में देखिए, स्पष्ट लिखा हुआ है, अह भिक्षवे तथागत संबुद्धो उदुहथ भिक्षवे सोतम अमत्त अधिगतम अहमनु सासामी अधर्मम देशेमी। यहाँ पर बिल्कुल ही अमृत तत्व की बात की गई है, अमत अर्थात अमृत। तो यहाँ अमृत तत्व की बात की है कि ये भिक्षुओं को बता रहे हैं कि जब मतलब कोई संबुद्ध हो जाता है, तथागत हो जाता है तो उस स्थिति में वह अमृत तत्व को प्राप्त हो जाता है, शाश्वत सत्ता को प्राप्त हो जाता है। तो शाश्वत सत्ता की बात की गई है तो यहाँ पर फिर ईश्वर सत्ता की बात हो गई। शाश्वत सत्ता मतलब ईश्वर सत्ता, आत्म सत्ता। और दिग्घ निकाय के महागोविंद सुत्त में कहा जा रहा है कथ तित्तो किम्मी च सिख मानो पपोति मच्चो अमतम ब्रह्मलोकम। स्पष्ट देख लीजिए। तो इन्होंने यहाँ पर ब्रह्मलोक की बात की है कि हम इस तरह से ब्रह्मलोक की प्राप्ति हो सकती है। कौन से ब्रह्मलोक की? जो अमृत तत्व है, अमतम, जो अमृत तत्व है। तो ऐसा ब्रह्मलोक जो अमृत तत्व है। यहाँ पर क्या है कि ब्रह्म के साथ जो है यूनियन की बात की गई है, उनके साथ मिलन की बात की गई है। तो ब्रह्म से एकाकार होने की बात की गई है। एकादिभूतो करुणाधिमुतो निराबगंधो वीरतो मैथुनस्मा एतत्तित्तो एत्थ च सिखमानो पपोति मच्चो अमतम ब्रह्मलोकति। तो यह स्पष्ट यहाँ पर कह रहे हैं कि कोई भी व्यक्ति, इसका अर्थ यही है, कोई भी व्यक्ति जो है वो शाश्वत सत्ता को, अमरत्व को प्राप्त हो सकता है। किस, कैसा, क्यों, किस तरह से हो सकता है? ब्रह्म के साथ एक होकर के, ब्रह्म के साथ जुड़ करके, संयुक्त होकर के, ईश्वर तत्व के साथ संयुक्त होकर के, और जो संसार है उसको बिल्कुल उससे विमुख होकर के, और दयावान होकर के, करुणावान होकर के हो सकता है, और सभी पापों से अलग होकर के, सभी पापों को त्यागने से हो सकता है, और ब्रह्मचर्य के पालन करने से ऐसा हो सकता है। यहाँ पर भगवान बुद्ध ने बिल्कुल ही स्पष्ट बता दिया है। तो मैं समझता हूँ कि इतना जो प्रमाण है वो कम प्रमाण नहीं है, बहुत ज़्यादा प्रमाण है। और थेविग्गा सुत्ता में भी स्पष्ट भगवान बुद्ध ने बताया है कि ब्रह्म के साथ जो है एकाकार हो जाना है। तो ये जो दूसरे हैं विदेश के जो जिन्होंने कि भाष्य किया है तो उनका ये कहना है, पॉल कैरस का मैं स्टेटमेंट आपको सुना, पढ़ के सुनाता हूँ, अन्य का भी कुछ सुना देता हूँ। तो वो वो कहते हैं, the Tathagata knows the straight path that leads to a union with Brahma. He knows it as one who has entered the world of Brahma and has been born in it. There can be no doubt in him. अर्थात तथागत जो हैं वे जानते हैं कि सीधा रास्ता तो यही है कि ब्रह्म के साथ एकाकार हो जाए जाए, ईश्वर तत्व के साथ एकाकार हो जाए। और वे अच्छा से जानते हैं कि ब्रह्म के लोक में प्रवेश किया जा सकता है, यानी ईश्वर लोक में प्रवेश किया जा सकता है और वहाँ पर ही उत्पन्न हुआ जा सकता है, इसमें किसी प्रकार का कोई संदेह नहीं है, उनके साथ एकाकार हुआ जा सकता है। तो ये भगवान बुद्ध ने बिल्कुल ही स्पष्ट रूप से इतना बताया है, जो कि हमारे, हम लोगों के लिए यह काफ़ी है कि ईश्वर को वे मानते थे, वे स्वयं ईश्वर के अवतार थे और उन्होंने ईश्वर के विषय में जितनी भी बातें बताई हैं वे सब वे ही बातें हैं जो बातें सनातन धर्म के अन्य ग्रंथों में, चाहे वेद हो, चाहे उपनिषद हो, चाहे गीता हो, वहाँ पर बताई गई हैं। अब हम कुछ आ, उन चीज़ों को लेते हैं जिससे कि भगवान बुद्ध का जो बौद्ध ग्रंथों से अलग जो ग्रंथ हैं सनातन धर्म के, उनमें जो भगवान बुद्ध का जो जिक्र आता है वहाँ से हम लेते हैं, तो उसमें आपको हम बताएंगे, लेकिन वह जो है अलग वीडियो होगा। तो आज जो है जिसमें उस उस वीडियो में भी ये प्रमाणित होगा कि भगवान बुद्ध क्या थे, परंतु बौद्ध ग्रंथों से ही भगवान बुद्ध को ईश्वरवादी बताने का, हमारा सिद्ध करने का हमारा प्रयास रहा है। और जो भी नास्तिक लोग हैं, जिन्होंने बुद्ध को नास्तिक बनाने की कोशिश की, और जो वामपंथी इतिहासकार हैं और ये कांग्रेस पार्टी के जो विचारों से सहमत होकर के जो विद्वान लोग भगवान बुद्ध को, उनकी गरिमा को गिरा रहे हैं, और अन्य जो पश्चिम देशों के इतिहासकार और बौद्ध ग्रंथ के विद्वान जो अपने को कहते हैं, उन लोगों के जो कुत्सित प्रयास हैं जिससे कि भगवान बुद्ध को नास्तिक सिद्ध किया जाए, यह जो है विफल हो जाता है बौद्ध ग्रंथों के माध्यम से ही। और जो इन्हें सनातन धर्म विरोधी और ब्राह्मण विरोधी और तमाम तरह की बातों के विरोधी जो बतलाते थे, उनको यह एक करारा जवाब है। वे जो मैंने वीडियो बनाया है, वे चाहें तो इसका उत्तर ढूंढ के लाएं, जवाब उन्हें दिया जाएगा। ओम।